सिटी निउस टूडिय लाइब में आपका स्वागत है मुखिया पधेतु उमिदवार रेनु देवी पंचायत मुरसंड निवेदक रीतु रंजन आप अपना परिचा देजिए नमस्कार मैं रेनु देवी मुरसंड पंचायत के मुखिया पड़त्यास्ती हूँ मैं मुरसंड पंचाज अस्थर से आता हूँ मैं मुरसंड पंचाज अंतरगत कट्रामोर पे एक छोटा सा होस्पिटल चलाता हूँ और मेरी मा रेनु देवी जो कि मुरसंड पंचाज शेतर संक्या सुला से मुखिया पड़त्यासी है अब यह बताईए कि आप जो है समाज में क्या कुछ समाज सेवा करते हैं समाज सेवा जो है बहुत प्रकार से होती है एक तो अंतरभाव से होती है दुसरा दिखावे के लिए होता है तिसरा गरीब का दिल से मदद किया जाता है तो हम गरीब के साथ जूरे हैं गरीब ने उनको मत अपने और आकरसित किया है उस्पिटल के माध्यम से हो रोट पर रह चलते रह घीर के लिए हो या पिर किसी भी बर के सुख दुख में हम तभी के साथ चले हैं जिसका नंते हैं लोगों कि चाह है कि हम तमाज सेवा अच्छ तो आप अपने पंचात के बारे में भली भाती क्या कुछ समस्या है जानते हैं हम अपने पंचात की छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी समस्या को जानते हैं यहां सबसे बड़ी बेरोजगारी की समस्या है किसान मजदूर की समस्या है यहां पर ना किसी को मन रहेगा क किसान को जो है सोचाले का निर्मान में कोई फादा हुआ है ना किसी को सही से इंद्रावास मिला ना किसी का नाम पांच सालों में किसी का नाम रासनकार्ड में नया जुरा है यहांपे ना किसी के लिए अब दूसरी बात है कि यहां पर बहुत ऐसे जहां पर एक एक सौम घर है वहां जाने के लिए रास्ता नहीं इस समय आप जाईएगा और इस समय भरवर्ठ उना घुटना भर पानी हेल पर जानना होगा अब यह बताईए कि आपने समस्या तो गिना दिया सब जनता अगर आपको चुनती है तो इतने समस्याओं को जो है जनता हमको चुनेगी सबसे पहले मेरा सबसे कर्तब है सबसे बरा धर्म है जनता का जो दुख हो उसका जो हक हो उसके पास पहुंचना चाहिए मतलब आप जो है जनता के समस्या का जो भी निदान निकलेगा वो आप करेंगे समस्या उसके दूर करेंगे अंत में ये बताईए कि जनता से आपका किस तरह से संबाद होगा जीतने के बाद जनता के द्वार पर आप रहेंगे या आपके द्वार पर जनता के काम कराएगी ये बताईए हम आज भी जनता के द्वार पर हैं आज भी समाज के बीच हैं कल भी मैं समाज के बीच रहूंगा और मुर्सन पंचाथ की सभी जनता मेरे लिए गार्जियन समाने है भगवान समाने है मैं उनका सेवा करते आ रहा हूँ और आगे भी करते रहूँ चलिए सिटी ने स्टूडे से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद